हेलो, मैं Alok Kumar, chemistry teacher at Competishun. मेरे साथ अवेलेबल हैं Saksham Saldi, जिनकी जेईई मेन में 159 रैंक और JEE Advanced में 393 रैंक आई है 2022 में। तो सक्षम, हम आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपने अपनी प्रिपरेशन कब स्टार्ट की और किस तरीके से चीज़ों को मैनेज किया, और आपको फिज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में मतलब क्या था कि कोई specific strong chapter, strong subject था आपका, या कोई वीकनेस थी, या किस तरीके से आपने इन तीनों सब्जेक्ट को मैनेज किया?
मैंने अपनी प्रिपरेशन क्लास नाइन्थ में शुरू करी थी। नाइन टेंथ में मैं मेंटल एबिलिटी पे ज़्यादा ध्यान देता था कि ओलंपियाड्स के और एनटीएससी के पेपर्स करता था, और एक्चुअल प्रिपरेशन मैंने एलेवेंथ में शुरू करी थी जेई की। और मे,
फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में मतलब आपका कोई स्पेसिफिक इंटरेस्ट था या ऐसा था कि बस ये सब्जेक्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है?
मेरा सबसे सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट तो फिज़िक्स में था, लेकिन मैं ये नहीं करता था कि उससे ज़्यादा टाइम दे दूँ, सब में इक्वली टाइम डिस्ट्रीब्यूट करता।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो मेरे ख्याल से ये एक प्रोफेशनल अप्रोच थी कि भाई किसी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है तो we have to be professional with the subjects, जितना टाइम चाहिए उतना ही टाइम देना। Is that right?
Yes
बिल्कुल बिल्कुल। तो जैसे आपकी ये जेईई मेन, JEE Advanced में एक अच्छी रैंक आई है, तो आप अभी सेकंड राउंड के मेरे ख्याल से रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो आपको अभी क्या मिला है? And finally have you frozen that college and branch?
yes, IIT Delhi mathematics and computing five year.
बहुत ही बढ़िया चॉइस है और आजकल तो ये एकदम फैशन में है, वोग में है। IIT Delhi mathematics and computing dual degree, very good, congratulations for this particular one. अच्छा सक्षम, मैं एक बात ये जानना चाहूँगा कि जैसे आईआईटी का एग्ज़ाम बड़ा प्रेस्टिजियस एग्ज़ाम है और टफ एग्ज़ाम माना जाता है अपने इस अंडर ग्रेजुएट लेवल पे, तो ऐसा कोई स्पेसिफिक चैलेंज तो आपने फेस किया हो अपनी प्रिपरेशन में और किस तरीके से आपने उसको ओवरकम किया?
मतलब जब शुरू शुरू में टफ क्वेश्चन देखते हैं जेई एडवांस लेवल के, तो उससे थोड़ा डीमोटिवेशन होता है, लेकिन वही है कि जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखते हैं तो पहली बार में तो टफ लगते हैं, लेकिन धीरे धीरे टाइम के साथ प्रैक्टिस होती है, एप्टीट्यूड बढ़ता है, तो उसके बाद क्वेश्चन होने शुरू हो जाते हैं।
मतलब कहने का ये है कि अगर आप अपने पीसीएम पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो कोई भी चैप्टर स्टार्ट होता है तो आप कहना चाहते हैं कि बेसिक से स्टार्ट करके कॉन्सेप्चुअली उसको आगे बढ़ाया जाए तो फिर आसान क्वेश्चंस भी करेंगे तो फिर टफ भी अपने आप होने लगते हैं। यही कहना चाहते हैं आप?
टाइम देना ज़रूरी
टाइम टाइम देना पड़ता है। ऑन एन एवरेज आप जैसे आपकी इस जैसे आपने कहा कि मेनली प्रिपरेशन आपने इलेवन ट्वेल्थ में स्टार्ट की, तो ऑन एन एवरेज कितने घंटे आप पढ़ते होंगे डेली बेसिस?
Ten to twelve hours.
Ten to twelve hours. I think it is a pretty good number and this dedication has brought such a wonderful result. देखो, गांव में, हमारे गांव में तो एक कहावत चलती है कि जितना गुड़ डालो उतना मीठा होता है। ये बिल्कुल वही बात है कि more the work you put in, results would be better. ये दिखाई पड़ भी रहे हैं। अच्छा सक्षम, जैसे तैयारी करते हैं तो जेई की तैयारी में ऐसा कहते हैं कि बहुत सारे कंप्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, इन द सेंस के आपका कोई एक फेवरेट स्पोर्ट्स होता है, आप फुटबॉल खेलते थे, क्रिकेट खेलते थे या कोई इंडोर गेम खेलते थे, वो सेक्रीफाइस करना पड़ा। रिलेटिव्स की कोई मैरिज होती है तो कई बार बच्चे बोलते हैं कि नहीं गए, तो आपको ऐसे सेक्रीफाइसेस करने पड़े या अब मैनेज हो गया?
हाँ, मैंने मैनेज कर लिया। इससे जेई एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद तो अपने इंटरेस्ट को एक्सप्लोर कर ही सकते हैं कॉलेज में, तो दो साल तो सेक्रीफाइस कर ही सकते हैं क्योंकि रिज़ल्ट भी ज़्यादा ही है।
वैसे आप कोई स्पोर्ट्स या कोई इंडोर गेम या कोई ऐसी एक हॉबी जो आप परस्यू करते थे और उसका सेक्रीफाइस करना पड़ा आपको इन दो सालों के लिए?
हाँ, मुझे फ़ुटबॉल में इंटरेस्ट था, तो वैसे भी कोविड की वजह से तो बाहर नहीं जा पा रहे थे।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। तो आप कहना चाहते हैं कि भाई दो साल के लिए तो अगर सेक्रीफाइस करना पड़ता है और नीड ऑफ the our है तो वी शुड डू.
हाँ, वैसे अच्छे कॉलेज में और एक्स्ट्रा करिकुलर को भी एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है।
बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया बात है। अच्छा सक्षम, जैसे Competishun कोर्स में, Competishun में आपने कौन से कोर्स में पढ़ाई की और किस तरीके से आपने उस कोर्स का एडवांटेज लिया?
वैसे मैं यूट्यूब चैनल पे जिन कॉन्सेप्ट्स में जो मुझे वीक लगते थे उन्हें मैं स्ट्रॉन्ग करने के लिए देखता था, और मैं कैट्स एडवांस्ड कोर्स लिया था, उसकी मैंने टेस्ट सीरीज़ ली थी और उसमें क्योंकि टाइम बेस्ड टेस्ट थे तो उससे मुझे फ़ायदा हुआ।
अच्छा,
उनका एनालिसिस भी था तो वो भी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आ, एक और चीज़, जैसे बच्चे अब जो इलेवेंथ में हैं, जो ट्वेल्थ में हैं, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, आ, वो भी चाहते हैं कि भाई जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, जिन्होंने अच्छी रैंक सिक्योर की है, उनको भी कोई एक पीस ऑफ एडवाइस मिल सके या कोई ऐसी मिस्टेक जो वो कर रहे हों तो वो बता दें। मतलब एनीथिंग जो आप मिस्टेक आपने की या आप बच्चों को चाहेंगे कि ये वाली मिस्टेक बिल्कुल नहीं करना है और जेई प्रिपरेशन के लिए ये आवश्यक है।
मतलब आजकल क्या होता है कि बच्चे अपने फ्रेंड्स को देख के बहुत सारी बुक्स ले लेते हैं, तो मैंने कुछ पर्टिकुलर बुक्स ही ली थी और उन्हें अच्छे से सॉल्व किया था। मैं दोस्तों को सुन के अलग अलग बुक्स नहीं लेता, तो मैंने फिक्स मटेरियल पे फोकस किया पूरी तरह से।
बिल्कुल, ये एक अच्छी पीस ऑफ एडवाइस है। हालांकि मैं भी टीचर हूँ, जैसे मैं बताता हूँ कि भाई बुक्स पे ऐसा नहीं कि बच्चे सबसे पहले बुक्स खरीदना चाहते हैं कि भाई पूरी ढेर इकट्ठा कर लें, इतनी सारी बुक्स खरीद लें, पढ़ेंगे, शायद नहीं ज़रूरत होती है। आप जिन भी टीचर्स को फॉलो कर रहे हैं, जो वो मटेरियल फॉलो कर रहे हैं, रिलीजियसली उनको फॉलो कीजिए and the results will be good. Saksham, काफ़ी अच्छा आपने आ, बताया, बच्चों को एडवाइस भी दी। Thank you very much Saksham and all the very best, all the very best to you.